डिम्पी की प्रेगनेंसी आ गई ये बड़ी खबर, मगर इस बड़ी खबर के साथ साथ ऐसा कुछ होगा जो ये प्रेगनेंसी ही अभिशाप बन जाएगी डिम्पी के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूँ। डिम्पी ने अब ये क्लियर कर दिया है कि वो प्रेग्नेंट है और ये न्यूज़ वो कल की episode में सबके सामने सुना देगी। ये न्यूज़ तो चली रही है दोस्तों और चलेगी भी, मगर तब इस न्यूज़ पे बड़ा सा जो है काला धब्बा लगेगा जब समर का एक्सीडेंट होगा। तो क्या होगा उसके बाद, क्या होगा डिम्पी का, चलिए चर्चा करते हैं। पहले वही निवेदन, जिन्होंने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है कृपया कर लीजिए। साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो डिम्पी की प्रेगनेंसी की न्यूज़ सुन के सब लोग बहुत खुश हैं और दूसरी तरफ समर पल पल जो है दूर होता जा रहा है अपने परिवार से, और ये कोई नहीं जानता है। जानती है तो नेचर, कुदरत जानती है, जो हर घड़ी सिग्नल्स दे रही है। तो जब दोस्तों ऐसा कुछ हो जाता है घर में, एक तरफ एक बच्चे के आने की खबर आती है और दूसरी तरफ कोई ऐसी खबर आती है जो बिल्कुल कंट्रास्ट होती है, बुरी होती है, तो ऐसी सिचुएशन में बा जैसे लोग, जो ऐसी बूढ़ी औरतें होती है, पुराने ख्यालात के लोग होते हैं, वो उस बच्चे को ही रिस्पॉन्सिबल ठहराते हैं कि डिम्पी के पेट में जो बच्चा है वही आया ही है, अभी आते ही अपने बाप के साथ ऐसा हो गया, या अपने बाप को खा गया, या ऐसा कर दिया, वैसा कर दिया। तो अब डिम्पी के लिए समर भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, चाहे डिम्पी कितनी भी बुरी है, मगर समर से तो कहीं ना कहीं प्यार करती ही है। एक तरफ उसका समर जो है उसका लॉस होगा और दूसरा ये बच्चे के ऊपर बा के तानों का, क्योंकि बा ने पहले भी डिम्पी को प्रेग्नेंट होने के ऊपर एक ताना कसा था, ये ज़रूरत नहीं है, मगर अब डिम्पी हो गई है तो एक बार तो बा खुश होगी, मगर जब दूसरी बार ये सब होगा कि जो गणपति के डेज चल रहे हैं उसमें जब समर के साथ बड़ा हादसा हो ही जाएगा तो फिर बा का सारा का सारा फोकस उस बच्चे की तरफ चला जाएगा। तो ये ताने, ये सब चीज़ें आने वाले बच्चे को जो अभी पैदा भी नहीं हुआ है, जिसकी कोई गलती भी नहीं है, उसको जब सुनाई देंगे तो ये क्या असर होगा पूरे माहौल पे, क्योंकि अनुज इसके खिलाफ होगा, अनुपमा इसके खिलाफ होगी, और फिर से ये पूरा का पूरा जो घर है वो जंग का मैदान बन जाएगा, जिसमें बा जो है अपने दुख में, अपने सब चीज़ों में यही फ्रस्ट्रेशन बार-बार निकालेगी। तो ये डिम्पी की प्रेगनेंसी एक खुशखबरी है सिर्फ अभी के लिए, मगर ये दुख खबरी बनेगी आने वाले समय में। क्या कहते हो आप इसके बारे में, comment कीजिएगा। देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.